सदगुरु को नमन, जय श्री मधुसूदन। जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि अब श्राद्ध शुरू हो गए हैं और भगवत गीता का जो पाठ है ये श्राद्धों में करना बहुत ही उत्तम माना जाता है, क्योंकि जिस प्रकार से हम जानते हैं कि जब किसी की मृत्यु होती है तो उस उस समय भी जो अठारहवां अध्याय है गीता का वो करा जाता है। तो भगवत गीता के जितने भी अध्याय हैं, जितने भी भगवान के उपदेश हैं, ये श्राद्धों में करना इस वजह से हम श्रेष्ठ मानते हैं क्योंकि ये चीज़ करने से सीधा वो पितरों के पास पहुंचता है। वो उपदेश जो है, वो जो ज्ञान जो है, हम अपने पितरों को समर्पित कर रहे हैं, इस प्रकार से हम इस बात को सोच सकते हैं। तो क्योंकि हमारा जब पाठ चल ही रहा था और ये श्राद्ध बहुत बीच में आ गए हैं, तो ये बहुत ही शुभ है, क्योंकि जितने भी मेरे अब तीन अध्याय बचे हैं, सोलह, सत्रह और अठारह, अठारहवां अध्याय जो है वो ज़्यादा लंबा है, उसमें बहुत श्लोक हैं, इसलिए उसको मैं टू पार्ट्स में स्प्लिट करके आपको सुनाऊंगी। तो आने वाले फिफ्टीन डेज़ के अंदर मैं आपको चार एपिसोड्स के अंदर तीन अध्याय सुनाने जा रही हूँ। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि इन इन श्राद्धों के दिनों के अंदर आप चाहे कितना भी बिज़ी क्यों ना हो, मगर थोड़ा सा समय निकाल कर अपने पितरों को इन एपिसोड्स के थ्रू उन्हें याद करके श्रद्धांजलि ज़रूर दीजिएगा। तो आज मैं आपको भगवत गीता का सोलहवां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। इस अध्याय का नाम है देवासुर संपद्विभाग योग। इसका जैसे नाम है देवासुर, इसके अंदर आज भगवान Shree Krishna Arjun को बताएंगे कि दे, दैवी संपदा के लक्षण से युक्त जो पुरुष होते हैं उनके क्या लक्षण होते हैं, और इसी प्रकार असुर संपदा से के जो पुरुष होते हैं उनके क्या लक्षण होते हैं। तो इसके अंदर ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अंदर भगवान सारे गुणों के बारे में बताएंगे कि किस प्रकार से कौन कौन से गुण का जो व्यक्ति है वो किस प्रकार से बिहेव करता है। तो ये आज का चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, आप ध्यान से सुनिएगा। बिना देर करे शुरू करते हैं। अब भगवान जो दैवी संपदा के लक्षण से युक्त पुरुष होते हैं उनके बारे में बता रहे हैं। श्री भगवान बोलते हैं, भय का सर्वथा अभाव, अंतःकरण की पूर्ण निर्मलता, तत्व ज्ञान के लिए ध्यान योग में निरंतर दृढ़ स्थिति और सात्विक दान, इंद्रियों का दमन, भगवान देवता और गुरुजनों की पूजा तथा अग्निहोत्र आदि उत्तम कर्मों का आचरण एवं वेद शास्त्रों का पठन पाठन तथा भगवान के नाम और गुणों का कीर्तन स्वधर्म पालन के लिए कष्ट सहन और शरीर तथा इंद्रियों के सहित अंतःकरण की सफलता। इसके अंदर आपको मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ, जैसे भगवान ने यहाँ पर बीच में बोला था, भगवान ने बोला है कि जो इंद्रियों का दमन करना है और सात्विक दान बोला भगवान ने। तो इस बात का हमेशा हमको, हम लोगों को इस बात का ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा अपने जो भी हम दान पुण्य करते हैं कि हमारा दान सात्विक है या नहीं है, क्या वो हमारा दान राजसी तो नहीं है, क्या हमारा दान तामसी तो नहीं है। इस बात का ध्यान, इस क्योंकि दान भी तीन प्रकार के हैं और तीन प्रकार में भगवान जिस दान की बात करते हैं वो सात्विक ध्यान दान की बात करते हैं। तो यहाँ पर भगवान ने जो दैवी संपदा के लक्षण से युक्त जो पुरुष बताया है उसके लिए भगवान ने कहा है वो जो है वो सात्विक दान की प्रवृत्ति उसमें होनी चाहिए। और इसी प्रकार से भगवान ने बोला इंद्रियों का दमन करना चाहिए, अपने इंद्रियों को वश में करना चाहिए, इसका मतलब ये है। उसके बाद भगवान कहते हैं मन, वाणी और शरीर से किसी प्रकार भी किसी को कष्ट न देना, यथार्थ और प्रिय भाषण, अपना अपकार करने वाले पर भी क्रोध को ना करना, कर्मों में कर्तापन के अभिमान का त्याग। यहाँ पर फिर वही बात भगवान कह रहे हैं, कर्मों को करते हुए कर्तापन नहीं मानना, अपने को कर्ता नहीं मानना, इस तरीके का आचरण करना पड़ेगा। चित्त की चंचलता का अभाव, किसी की निंदा ना करना, सब भूत प्राणियों में हेतु रहित दया, इंद्रियों का विषयों के साथ संयोग होने पर भी उसमें आसक्ति ना होना। ये वाली बात भी आप ध्यान से समझिएगा कि इंद्रियों का विषयों के साथ संयोग होने पर भी, जैसे हम कहते हैं भगवान कहते हैं कि इंद्रियों को कंट्रोल करके रखना है, मगर भगवान साथ में ये भी कहते हैं कि कुछ जीवन को चलाने के लिए इंद्रियों का कुछ भोग भी ज़रूरी है। जैसे अब हमको खाना ज़रूर पड़ेगा, हमें पहनना चाहिए, हमें रहने के लिए कुछ चाहिए, तो ये सब चीज़ें जो हैं भगवान कहते हैं अगर आप भोग करते भी हैं इन कारणों से तो उसके बाद भी आपको हमेशा आपके मन के अंदर ये बात रहनी चाहिए कि आप जो भोग रहे हैं मगर आप इस भोग से अपने को आसक्ति रहित रख, करते हुए इस भोग को भोगें। तो भगवान कह रहे हैं कि जब आप इंद्रियों के विषयों के साथ संयोग अगर आपको होता है उसके बाद भी आपको उसमें क्या ध्यान रखना है कि आपको उसमें आसक्ति नहीं रखनी है, कोमलता रखनी है, लोक और शास्त्र से विरुद्ध आचरण में लज्जा रखनी है और व्यर्थ चेष्टाओं का भी अभाव करना होगा। तेज, क्षमा, धैर्य, बाहर की शुद्धि एवं किसी में भी शत्रुभाव का ना होना और अपने में पूज्यता के अभिमान का अभाव, मतलब अपने में ये अभाव होना चाहिए कि हम सर्वश्रेष्ठ हैं, लोग हमें पूजे क्योंकि हम सर्वश्रेष्ठ हैं, इस बात का अभाव होना चाहिए। ये सब तो हेतु हैं Arjun, दैवी संपदा को लेकर उत्पन्न हुए पुरुषों के लक्षण हैं। दैवी संपदा मुक्ति के लिए और आसुरी संपदा बांधने के लिए मानी गई है। भगवान ये कहते हैं कि जो दैवी संपदा है, ये जो गुण अभी मैंने आपको लक्षण बताए हैं, ये जो इससे युक्त जो पुरुष होता है वो क्या होता है, वो मुक्ति के के रास्ते पर अग्रसर होता है और जो असुर संपदा का जो लक्षण के व्यक्ति होते हैं वो बंधने के उसमें रहते हैं। इसलिए हे Arjun, तू शोक मत कर, क्योंकि तू दैवी संपदा को लेकर उत्पन्न हुआ है। ये तो भगवान ने बताया कि जो दैवी संपदा को लेकर जो व्यक्ति होते हैं वो कैसे होते हैं। अब भगवान असुर संपदा के लक्षण बता रहे हैं। अब भगवान कहते हैं कि आसुरी स्वभाव वाले मनुष्य प्रवृत्ति और निवृत्ति इन दोनों को ही नहीं जानते, इसलिए उनमें न तो बाहर भीतर की शुद्धि है, न श्रेष्ठ आचरण है और न सत्य भाषण ही है। वे आसुरी प्रकृति वाले मनुष्य कहा करते हैं कि जगत आश्रय रहित सर्वथा असत्य और बिना ईश्वर के अपने आप केवल स्त्री पुरुष के संयोग से उत्पन्न है, अतएव केवल काम ही इसका कारण है। इस मिथ्या ज्ञान को अवलंबन करके जिनका स्वभाव नष्ट हो गया है तथा जिनकी बुद्धि मंद है, वे सबका अपकार करने वाले क्रूर कर्मी मनुष्य केवल जगत के नाश के लिए ही समर्थ होते हैं। वे दंभ, मान और मद से युक्त मनुष्य किसी प्रकार भी पूर्ण न होने वाली कामनाओं का आश्रय लेकर अज्ञान से मिथ्या सिद्धांतों को ग्रहण करके भ्रष्ट आचरणों का धारण करके संसार में विचरते हैं तथा वे मृत्यु पर्यंत रहने वाली असंख्य चिंताओं का आश्रय लेने वाले, विषय भोगों के भोगने में तत्पर रहने वाले और इतना ही सुख है इस प्रकार मानने वाले होते हैं। वे आशा की सैकड़ों फांसियों से बंधे हुए मनुष्य काम क्रोध से परायण होकर विषय भोगों के लिए अन्याय पूर्वक धनादि पदार्थों का संग्रह करने की चेष्टा करते हैं। वे सोचता करते हैं कि मैंने आज यह प्राप्त कर लिया और अब इस इस मनोरथ को प्राप्त कर लूँगा, मेरे पास इतना धन है और इतना हो जाएगा, यह शत्रु मेरे द्वारा मारा गया और उन दूसरे शत्रुओं को भी मैं मार डालूंगा। मैं ईश्वर हूँ, ऐश्वर्य को भोगने वाला हूँ, मैं सब सिद्धियों से युक्त हूँ और बलवान तथा सुखी हूँ। मैं बड़ा धनी और बड़े कुटुंब वाला हूँ, मेरे समान दूसरा कौन। मैं यज्ञ करूँगा, दान करूँगा और आमोद प्रमोद करूँगा। इस प्रकार अज्ञान से मोहित रहने वाला तथा अनेक प्रकार से भ्रमित चित्त वाले मोह रूप जाल से आसक्त आसुर लोग महान नरक में गिरते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर भगवान ने ये बताया। और अब भगवान बताएंगे कि जो इस तरीके के कर्म करने वाले हैं, मतलब असुर प्रवृत्ति के जो लोग हैं, उनको भगवान किस प्रकार के फल देते हैं।
आसुर स्वभाव के लोग अपने आप को ही श्रेष्ठ मानने वाले घमंडी पुरुष धन और मान के मद से युक्त होकर केवल नाम मात्र के यज्ञों द्वारा पाखंड से शास्त्र विधि रहित यजन करते हैं। शास्त्र विधि रहित, इस बात को आप बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि भगवान ने, अब जब मैं आगे भी आपको अध्याय बताऊंगी, मतलब हर कर्म जो है, जो भी कर्म हम करते हैं, हमको इस बात को, हमको शायद हम इस बात को महसूस नहीं कर पाते कि हम, हम कहते हैं हमने यज्ञ करा, हमने हवन करा, हमने जागरण करवाए, हमने कीर्तन करा, मगर क्या हमको बस इस बात को अगर हम थोड़ा बहुत सोच समझ कर करें कि क्या वो शास्त्र विधि के अनुकूल हमने करा है या शास्त्र विधि के रहित हमने करा है। तो ये शास्त्र विधि को जो भगवान जिस विधि के द्वारा कहते हैं, और वो विधि क्या होती है, उसके अंदर ऐसा नहीं है कि आपको इतनी फूल मालाएं रखनी है या आपको इतने फल रखने हैं या इतने ब्राह्मणों को जिमाना है, ये शास्त्रों में नहीं लिखा हुआ। शास्त्र विधि क्या है कि आपके मन का भाव कैसा है, जो आप अपने मन से जब भगवान को कोई चीज़ अर्पण कर रहे हैं, क्या आप उस समय उस काम को करते हुए आपकी प्रवृत्ति कैसी है, क्या आप सात्विक प्रवृत्ति वाले हैं, राजस, क्योंकि आपके अंदर बहुत सारी इच्छाओं से आप उस क-, अ, अ, यज्ञ को कर रहे हैं या कोई कर्म कर रहे हैं तो वो राजस बन जाएगा, और अगर आप द्वेष भाव से कोई कर्म कर रहे हैं तो वो तामस बन जाएगा। तो भगवान हमेशा कहते हैं शास्त्र विधि के अनुकूल होकर जो कर्म करे जाते हैं वही जो हैं वही अच्छे कर्म हैं और जो भगवान तक पहुंचते हैं। तो जो भगवान बता रहे हैं, जो असुर प्रवृत्ति के जो लोग हैं वो शास्त्र विधि रहित कर्म करते हैं। वे अहंकार, बल, घमंड, कामना और क्रोध आदि के परायण और दूसरों की निंदा करने वाले पुरुष अपने और दूसरों के शरीर में स्थित मुझ अंतर्यामी से द्वेष करने वाले होते हैं। उन द्वेष करने वाले पापचारी और क्रूर कर्मियों को मैं संसार में बार-बार आसुरी योनियों में ही डाल देता हूँ। हे Arjun, वे मूढ़ मुझको प्राप्त न होकर ही जन्म मृत्यु जन्म जन्म में आसुरी योनियों को प्राप्त होते रहते हैं और फिर घोर नरकों में पड़ते हैं। काम, क्रोध और लोभ ये तीन प्रकार के नरक के द्वारा आत्मा का नाश करने वाले हैं, अतएव इन तीनों का त्याग कर देना चाहिए। हे Arjun, इन तीनों नरक के द्वारों से मुक्त पुरुष अपने कल्याण का आचरण करता है, इससे वह मुझको प्राप्त हो जाता है। जो पुरुष शास्त्र विधि को त्याग कर, फिर वही वाली बात है, शास्त्र विधि को त्याग कर कह रहे हैं भगवान, अपनी इच्छा से मनमाना आचरण करता है, वह न सिद्धि को प्राप्त होता है, न परम गति को और न ही सुख से ही।
इससे तेरे तेरे लिए इस कर्तव्य और अकर्तव्य के व्याख्या में शास्त्र ही प्रमाण हैं। ऐसा जानकर तो शास्त्र विधि से नियत कर्म कर। यहाँ पर भगवान Arjun को भी कह रहे हैं कि तू कर्तव्य और अकर्तव्य के अंदर मत पड़, तू क्या कर, तू सिर्फ जो शास्त्र विधि के अनुकूल कर्म है तू भी वही कर्म कर। और यही मैसेज क्या है भगवान का हम सब के लिए के, के लिए भी है कि हमें शास्त्र विधि के अनुकूल ही कर्म करने चाहिए। तो इस प्रकार आज भगवान ने बहुत अच्छा सा हमें बताया। जितने भी अध्याय हमने अभी तक पढ़े हैं उसके अंदर जो जो मैं जिस चीज़ को महसूस कर सकती हूँ, जो कर पा रही हूँ, वो ये है कि बहुत सारी लेयर्स खुल गई हैं माइंड से, बहुत सारी लेयर्स खुलती जा रही हैं और कम से कम एक रोशनी दिख रही है दूर कहीं, जो लगता है कि एक प्रकाश है, ऐसा है जिसके की तरफ अब हम मैं बढ़ सकती हूँ। तो ये भगवत गीता से मैंने सीखा है कि क्योंकि ये कर्म कैसे करने हैं, ये बंधन क्या है, ये परिवार क्या है, इन सब से किस प्रकार से हम अपने को थोड़ा सा डिटैच कर सकते हैं। और जब भी कोई कर्म करते हैं तो उसको हमें ये ज़रूर ध्यान रखना है कि वो शास्त्र विधि के अनुकूल कर्म हो रहा है, क्योंकि हम अज्ञानता वश हम ये नहीं जान पा रहे होते, हम सिर्फ कर्म करते रहते हैं। वो चाहे कभी वो राजसी होता है, कभी वो तामसी होता है, हम नहीं जान पाते कि हम कर्म कैसा कर रहे हैं। और उसके बाद जब कर्म हम कर लेते हैं तो फिर उसके बाद हम कहते हैं कि हमने तो इतना पूजा पाठ करा या हमने इतने तीर्थ स्थानों की यात्रा करी, मगर हमको वो प्राप्त नहीं हुआ जो हम चाह रहे थे। तो भगवत गीता को पढ़ने से यही समझ आता है कि तो पहले फल की इच्छा ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम तीर्थ यात्रा कर रहे हैं या हमारे मन में कोई भाव है इसलिए हम yagya और हवन कर रहे हैं, तो वो ही अपने आप में गलत चीज़ है, क्योंकि हमको फल की इच्छा करे बिना ही कर्म करने थे असली में। तो अगर हम ये मन में धारणा बना लेते हैं कि कर्म करना है मगर फल की इच्छा करे बिना कर्म करना है और सात्विक कर्म करना है, तो ये बातें जो है, और शास्त्र विधि के अनुकूल कर्म करना है, तो ये सारी चीज़ें करने से जो हमारे कर्म हैं वो भगवान तक ज़रूर पहुंचते हैं और भगवान अपनी इच्छा से समय आने पर उसका फल भी हमें ज़रूर देते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का अध्याय आपको अच्छा लगा होगा। अब नेक्स्ट अध्याय में बहुत जल्दी ही आने वाली हूँ, क्योंकि हम इन श्राद्धों के अंदर ही हमें इस पूरे इसको ख़त्म करना है। तो सत्रहवां अध्याय जो है मैं अनदर थ्री फोर डेज़ में वापस आपके पास आऊँगी और आपको अध्याय भी सुनाऊँगी। तब तक के लिए हरे कृष्णा।